पूरा 2022 नौजवानों के संघर्ष में बीता। कोई सूबा नहीं बचा, कम से कम हिंदी भाषी भारत का तो कोई सूबा नहीं बचा जहां नौजवान रोजी रोजगार और नौकरी के लिए सड़क पर उतरने को विवश ना हुए हों, जहां नौजवान दिए हुए इम्तिहान के रिजल्ट के लिए सड़क पर उतरने को मजबूर ना हुए हों। कोई ऐसी सड़क शायद बची हो किसी सूबे में जहां नौजवान भर्ती परीक्षाओं में पेपर आउट के खिलाफ, paperleak के खिलाफ सड़क पर ना उतरने को अभिशप्त हुए हो। कोई ऐसा इलाका बचा क्या जहां इम्तिहान हुआ हो और सॉल्वर गैंग ने, नकल माफिया ने अपनी सेंध ना लगाई हो? इन सब के बीच, इस घटाटोप के बीच, इस निबिड़ अंधकार के बीच में नौजवान 2022 भर रहा। और यह भी सच है कि नौजवान जब जब सड़क पर उतरा, कोई राज्य रहा हो, तो उसकी पीठ और पुलिस का डंडा, नौजवान की पीठ और पुलिस का डंडा, यही रहा। उसकी आंख में आक्रोश दिखता है मुझे। वो उत्तर प्रदेश का नौजवान हो, बिहार का हो, मध्य प्रदेश का हो, राजस्थान का हो, झारखंड का हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और वहां किसी किस पार्टी की सरकार है इससे भी फर्क नहीं पड़ता। बुनियादी मसले और दशा दिशा एक सी है, 19-20 का अंतर मान लीजिए राज्य राज्य दर राज्य। जहां इम्तिहान हो गए वहां अनियमितताओं की शिकायतें इत, इतनी है जिसकी कोई सीमा नहीं। राजस्थान में भी नौजवान सीबीआई इंक्वायरी की मांग करता है तो उत्तर प्रदेश में भी कर रहा है। पार्टियों की स्थिति यह है, जो जहां सरकार में है वो पार्टी वहां कहती है कि नहीं, ठीक हुआ इम्तिहान, ठीक दी नौकरी, ठीक हुई परीक्षा, ठीक बना पर्चा। और जो विपक्ष में होता है वो नौजवानों के साथ खड़ा हो जाता है। बिहार में लालू जी के बेटे और राज्य के मौजूदा deputy chief minister Tejashwi Yadav, अभी छह महीने पहले जब वहाँ एक पर्चा आउट हुआ, लीक हुआ पेपर बिहार में, तो तेजस्वी बाबू ने कहा कि हर लड़के को, हर अभ्यर्थी को पाँच हज़ार रुपया सरकार दे, जो उसका नुकसान हुआ आने जाने में। अब उनके कार्यकाल में जब सरकार का वहाँ कंपोजिशन बदल गया तो अभी कुछ दिन पहले पर्चा आउट हो गए वहाँ बिहार में। तो तेजस्वी जी ने कहा पर्चे कहाँ नहीं आउट हो रहे, पूरे देश में आउट हो रहे हैं, सब जगह हो रहे हैं, भाजपा की सरकार है वहाँ भी हो रहे हैं और हम लोग लगे हैं सख्ती करेंगे। अब सख्ती करेंगे, जब विपक्ष में थे तो पाँच हज़ार रुपया देने की मांग थी। ये ये बुनियादी अंतर आप राजनीतिक दलों के चरित्र का समझ लीजिए, ये कभी बदलने वाला नहीं। जिस दिन राजनीतिक दल अपने द्वारा विपक्ष में रहते हुए बोली गई भाषा, दिए गए वचन और किए गए वादों को सत्ता में आने के बाद निभा ले जाएँगे, उस दिन पाँच साल में स्वर्ग धरती में उतर आएगा। लिख लीजिए मेरी बात, पाँच साल में स्वर्ग धरती में पर उतर आएगा। मुझे याद है उत्तर प्रदेश में शायद मुलायम सिंह जी की ये सरकार रही होगी या अखिलेश जी की रही होगी। योगी जी गोरखपुर से सांसद थे, सरकारी कर्मचारी मिले उनसे, तो उन्होंने मनमोहन सिंह जी को एक चिट्ठी लिखी और कहा कि नई पेंशन कर्मचारियों के हितों के प्रतिकूल है, इसलिए पुरानी पेंशन ही बहाल की जाए। परिस्थितियाँ बदली, वो विपक्ष से सत्ता में है, सत्ता के केंद्र हैं। अब सरकारी कर्मचारी उनको यही बात याद दिला रहा है। ऐसे हर राज्य की स्थिति है। एक तो उदाहरण मैंने दे दिए, मैं हर राज्य के उदाहरण दे सकता हूँ। अब जहाँ बहुत लंबे समय से भाजपा सरकार में है या कांग्रेस, कांग्रेस तो खैर कहीं लंबे समय से है नहीं, भाजपा है जैसे मध्य प्रदेश में, तो वहाँ वो क्या कहेंगे, वहाँ तो अच्छा बुरा सब उनके खाते में है, विपक्ष की कोई ऐसी भूमिका नहीं। लेकिन एक बात जान लीजिए, नया वर्ष आने वाला है, लेकिन नए वर्ष का सार की सार्थक आमद तब होगी जब उस गरीब माँ बाप की देहरी पर एक दीपक जले, संतोष का, संतुष्टि का, सफलता का, कि उसने अपना पेट काट कर घर मकान गिरवी रख के, खेत गिरवी रख के अपने बेटे बेटी को पढ़ाया लिखाया, संघर्ष किया, उसको उसके हाथ को कोई काम मिल गया, उसको नौकरी मिल गई, उसको रोजगार की व्यवस्था हो गई। जब ये हो जाए तो मानिए मंगलमय है वर्ष। 22 बीत गया और मजे की बात ये कि कोई राज्य ऐसा नहीं, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, बिहार हो, झारखंड हो, हरियाणा हो, कोई राज्य ऐसा नहीं जहां 2-4 लाख भर्ती खाली ना हो। कोई राज्य ऐसा नहीं। बिहार में अभी मैं देख रहा था शायद ढाई पौने तीन लाख भर्ती खाली है, बाकी रोजगार तो छोड़ दीजिए, ये तो सरकारी भर्ती खाली है। फिर भी नौजवान सड़क पर प्रदर्शन को मजबूर, और प्रदर्शन करने सड़क पर निकलेगा तो पुलिस की लाठी उसकी पीठ पर पड़ेगी। सबसे बड़ी समस्या यही है, वादा खिलाफी।
जी। जी।
और दूसरी समस्या है, दूसरी समस्या है, नेता विपक्ष में है तो दूसरी भाषा बोलेगा, नेता सत्ता पक्ष में है तो दूसरी भाषा बोलेगा।
जी, बिल
मैं कहता हूं एक भाषा बोलिए, जब कंठ एक है तो एक बात बोलिए। सत्ता पक्ष और विपक्ष से आपकी आवाज बदल जाएगी तब तो फिर रास्ता नहीं निकलेगा। राकेश पांडे, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार, चाहे मध्य प्रदेश, चाहे राजस्थान, मुझे सब जगह एक सी तस्वीर दिखी 22 में। नौजवान सड़क पर और सड़क पर पुलिस की लाठी उसकी पीठ पर। कोई परीक्षा शायद ऐसी हुई हो जो विवादित न रही हो। राजस्थान में मैं देख रहा हूं पिछले 12-13 साल में जितनी परीक्षाएं हुई लगभग सब में paperleak हुआ। उत्तर प्रदेश में तमाम परीक्षाएं ऐसी हुई जिनमें paperleak हुआ। 25 लाख बच्चे बैठे थे टेट में, उसका paperleak हो गया था। 22 ऐसे गया तमाम आ, मैं कहूं कष्टपूर्ण स्मृतियां छोड़कर। 23 में क्या देख रहे हैं, क्या होना चाहिए? मैंने एक बार सुझाव रखा था कि अध्यापकों को प्रशिक्षण देने वाले जितने भी विद्यालय हैं ना, यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, सब में बंद कर दो कम से कम 5 साल के लिए। क्यों चला रहे हो उनको?
जब नौकरी नहीं दे पा रहे, इम्तिहान ठीक नहीं करा पा रहे, और इम्तिहान हो जाए तो रिज़ल्ट नहीं निकाल पा रहे सालों साल, और रिज़ल्ट हो जा, आ जाए तो मुकदमा नहीं रुक रहा, तो बंद करो ये बीटीसी फलाना ठिकाना एल बी एड एल डी एल क्या क्या है प्रशिक्षण, हज़ारों करोड़ रुपए का कारोबार है ये, यही बंद करो, कम से कम गरीब का पैसा तो बचे। बाप ने बेच दिया खेत लड़के को बीटीसी करा के, और लड़का प्रदर्शन में घूम रहा है, लाठी खा रहा है, मुकदमे दर्ज हो रहे हैं उसके ऊपर। यही स्थिति बिहार में, यही उत्तर प्रदेश में, यही मध्य प्रदेश में, यही राजस्थान में। राघव, आपका मसला भी बहुत लंबे समय से चल रहा है। प्रशासन अपनी गलती स्वीकार नहीं करता, ये उसका एक चरित्र होता है। उसने अगर एक बार मान घोषणा कर दी कि सब ठीक हुआ तो वो अंत तक कहेगा जी सब ठीक हुआ, मानता नहीं है। यही शासन का वो है। पूरा 22 गुजर गया आपको लड़ाई लड़ते लड़ते कि भाई इस दरोगा भर्ती मामले में धांधली हुई है, सॉल्वर गैंग का इंटरफेरेंस हुआ है, इसलिए इसकी जांच सीबीआई को भेज दो। अभी तक कोई स्थिति परिस्थिति तो बनी नहीं। अब तेईस में क्या उम्मीद करते हो भाई? ठीक बात है। चौधरी हनुमान, आपके सूबे की भी तस्वीर बहुत धुंधली है, बड़ी खराब है दोस्तों। तेरह साल चौदह साल पिछले जिसमें सब पार्ट दोनों पार्टियों की सरकारें रह ली, वसुंधरा जी, गहलोत जी, गहलोत जी, वसुंधरा जी, ठीक, कोई बड़ा इम्तिहान बिना paperleak के नहीं हुआ और सब अपनी पीठ थपथपा रहे हैं, करे जी हम तो बहुत अच्छा काम कर दिए सब, और लड़का सड़क पर है। नहीं, दस दस लाख रुपए में पेपर बिकता है, क्या परीक्षा होगी? और जो गरीब परिवार का बच्चा है वो कहाँ जाए? वो तो जिंदगी में फिर कभी नौकरी हासिल नहीं कर सकता। आ, भाई मनोज जी, एक बुनियादी बात मैं नहीं समझ पाता कि बेरोजगार योग्य अभ्यर्थी सामने हैं और पद भी खाली हैं हर राज्य में, फिर भर्ती ईमानदारी से छह महीने के भीतर भर्ती संपन्न करके उनको ज्वाइनिंग दे दी जाए, ना धरने की जरूरत पड़े, ना प्रदर्शन की जरूरत पड़े, ना लाठीचार्ज हो। ये रास्ता सरकारों को क्यों पसंद नहीं आता? चुनाव के लिए कहा था, देने के लिए नहीं, वो चुनाव के लिए कहा था। हाँ, ये बिहार के लोगों को गलतफहमी है, वो समझ लिए कि देने के लिए कहा ना। अब एक बात मैं आता हूं राकेश पांडे के पास, जो बात मनोज जी कह रहे हैं ना वो भी ठीक नहीं, समान काम समान वेतन मिलना चाहिए। लेकिन जब मैं उत्तर प्रदेश की ओर नजर डालता हूं तो मेरा मन और ज्यादा वो हो जाता है भावुक। आपके यहां चौबीस तो मिल रहा है, चौबीस हजार तो है ना न्यूनतम बताया, ठीक। यहां शिक्षा मित्र को दस हजार, अनुदेशक को सात हजार, उसी में महीने भर स्कूल आओ जाओ धक्का खाओ।
अम्मा का इलाज कराओ, बाप का इलाज कराओ, बच्चे पढ़ाओ, घर मकान सब करो, शादी ब्याह, रोक दोक सब, वो भी ग्यारह महीने का कैसे चलेगा? कोई सोच सकता है कि आज के दौर में दस हजार रुपया ही नहीं, ग्यारह एक साल में आप एक लाख दस हजार रुपया देंगे कुल उससे। और एक अभी बीमा की स्कीम आई थी राकेश पांडे, जिसमें मैंने देखा, उसमें फिर मैंने कहा भी कि भाई ये क्या कर दिया, पचहत्तर हजार रुपया साल दीजिए तो माता पिता पत्नी बच्चे सबका इंश्योरेंस हो जाएगा मेडिक्लेम का सरकारी। मैंने कहा एक लाख दस हजार साल भर में कमाएगा, पचहत्तर बीमा दे देगा तो कहां जाएगा, फिर रोटी कहां से खाएगा और इलाज किस बात का कराएगा, तो फिर तो प्राणी छूट जाएगा। राकेश जी, ये ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं। भर्ती एक विषय, दूसरा दूसरा विषय है कि जो काम कर रहे हैं उनका वेतनमान और उनको जीवन जीने, सम्मानपूर्वक जीवन जीने लायक परिस्थितियां। मसला यह भी है कि ये कहीं इम्तिहान करा लिया और पर्चा आउट हो गया, कहीं पर्चा चलो आउट नहीं हुआ तो सॉल्वर गैंग आ गया, कहीं सॉल्वर से भी बची तो इम्तिहान हो गया तो रिजल्ट रुक गया। मुझे रोज इस तरह के संदेश आते हैं कि साहब ये लेखपाल की परीक्षा का रिजल्ट नहीं आया, फला की परीक्षा का रिजल्ट नहीं आया, इतने महीने हो गए, इतने साल हो गए, रिजल्ट जारी करने में भी समस्या है क्या?
ये सब
ये टीजी, रुके राकेश पांडे रुके, ये टीजीटी पीजीटी तो कतई बंद हो जाना चाहिए दस साल के लिए, ठीक?
सरकार अपने
हर साल दस दस बीस बीस लाख लड़के हैं, आप उतारे दे रहे हो मैदान में, क्या करेंगे वो, क्या करेंगे? मैंने ये बात कही भी थी सरकार में कि बंद करिए ये सभी स्कूल, ये टी टेट और सुपर टेट और क्या क्या बवाल है, और बीटीसी और बीएलडी ईएलडी सब बंद करिए कुछ साल के लिए। अरे जब नौकरी नहीं है, ये दे नहीं सकते तो बंद करो। बेमतलब का 25 लाख लड़का पहले फार्म भरे, बैंक ड्राफ्ट लगाए, फिर देश प्रदेश भर में ट्रेवल करे, इम्तिहान दे और उसके बाद फिर हजरतगंज में प्रदर्शन करे, तो कम से कम पैसे ही बचे। इसलिए वो सब टीईटी टीईटी के लिए ज्यादा चिंतित होते हैं, उसकी डेट ना आए तो अच्छा, समझ गए ना? उसके लिए बहुत उत्साहित मत होइए ना, उससे कुछ नहीं। जितने पहले एक टीईटी पास है वो क्या कर रहे हैं वो बताइए, उनको मिल गई नौकरी?
सर मैं
आप लोग भी तो गजब हो ना, आप लोगों को भी बड़ा उत्साह रहता है कि टीईटी हो जाए, बीटीसी हो जाए, दस पांच कॉलेज और प्रशिक्षण के खुल जाए।
सर मैं टी सर मैं टी टी।
सरकार मानने को तैयार नहीं, ठीक? 200 पकड़े जाएं और चाहे पकड़े जाएं 2000, एफआईआर 10 हो चाहे हो 100, ठीक, फिर क्या होना चाहिए? मेरी सलाह होगी यूपीएसआई के सारे नौजवानों को, इस तरह के जो भी आपको ये सलाह दे रहा है कि ऐसा कहो कि हमसे बहस कर लें डीजीपी और चीफ सेक्रेटरी और यू और मुख्यमंत्री, इन सब बातों का कोई अर्थ नहीं। शासन ने एक लाइन अगर ले ली तो उस लाइन को शासन नहीं छोड़ेगा, ये भी जान लीजिए। ठीक, आपकी पीठ मजबूत है तो साल छह महीने और डंडे खाइए, अन्यथा इसका कोई समाधान अगर निकल सकता है तो अदालत से निकल सकता है। बाकी आपके संगठन जो है वो आपको मिसगाइड करे तो मैं जिम्मेदार नहीं। क्या? क्योंकि भारत में हर चीज में एक नेतागिरी भी पैदा हो जाती है। क्या नेतागिरी केवल राजनीतिक दलों में नहीं है, बाकी जगहों पर भी है। इसका कोई समाधान निकलेगा, एसआईटी जांच हो चाहे सीबीआई जांच हो, ये हाई कोर्ट के अलावा कहीं से नहीं निकलेगा। राघव ठाकुर, आप समझ गए ना?
हाँ जी, बिल्कुल सर।
हाई कोर्ट के अलावा या सुप्रीम कोर्ट के अलावा ये कहीं से नहीं निकलेगा समाधान।
तो
आपको अदालत को संतुष्ट करना होगा। ठीक, ये जान लीजिए, इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता ही नहीं। आपको कोई भी कुछ भी समझाए कि नहीं भाई दस दिन प्रदर्शन और करो, आपकी उग्र प्रदर्शन करो, मुकदमे लिख जाएंगे आपके खिलाफ, ये तो हो सकता है, जांच नहीं होगी। ठीक, ये भी जान लीजिए। चौधरी साहब, एक परीक्षा अगर ईमानदारी से नहीं हो सकती, क्या सरकारें इस इस रास्ते को शायद जानबूझकर उलझाती हैं कि फिर संविदा पर कर्मचारी रखने की छूट उनको हासिल हो जाती है? ठीक, कि भाई जब नहीं हो पा रही भर्ती तो क्या करें, हम तो प्रयास कर रहे हैं, तो चलो संविदा पर रख लो। और संविदा अपने में एक अलग किस्म का शोषण है, एक अलग किस्म का खेल है, एक अलग किस्म का मायाजाल है। ये बीमारी कोरोना जैसी है, हर जगह फैली है बाबू। मनोज जी के प्रदेश में भी यही कारीगरी है। बोले जी तीनों पाली की रद्द करो, बोले तीनों दो, एक पाली रद्द कर दी, दूसरी और तीसरी पाली के ए, में पेपर में गड़बड़ी हुई, इसका सबूत लड़का लेके आए तो रद्द करेंगे। क्या है, चल रहा है, क्या करेगा? मनोज जी, एक सवाल मैं सबसे पूछना चाहता हूं, जिस देश में इतनी शांति से चुनाव हो जाता हो, वहां ये छोटी सी परीक्षा क्या चीज है? इसकी तो कोई विसाती नहीं। ठीक, कभी चुनाव अटका लटका भटका नहीं।
जी, जी।
कभी ऐसा हुआ आधे वोट पड़ गए फिर अगले साल पड़े, बाकी आधे नहीं ना। कभी ऐसा हुआ चुनाव हो गया फिर तीन साल बाद रिज़ल्ट आया, कौन जीता कौन हारा, नहीं ना। फिर यही समस्या क्यों है? मेरी बुद्धि ये कहती है कि सरकारी स्थायी नियुक्तियाँ जितनी अटकेंगी, भटकेंगी, लटकेंगी, उतना ही संविदा के लिए रास्ता खुलेगा। और संविदा का मतलब शोषण का मायालोक, ठीक। एक तो उसमें यह भी लाभ होता है, शोषण का भी अधिकार होता है, और दूसरा यह है कि अपने चाचा भतीजे राजनीतिक कार्यकर्ता इनको सबको संविदा में लगाने में भी छूट होती है।
जी, जी।
क्योंकि मैं बात समझ नहीं पा रहा, जब देश में इतने बड़े बड़े काम हो सकते हैं, इतनी शांति से 25 करोड़ लोगों के आवागमन वाला कुंभ संपन्न हो सकता है, तब ये प्राइमरी स्कूल के टीचर का इम्तिहान क्यों नहीं हो पाता भर्ती का?
जी, जी, जी।
चर्चा कर रहे थे, अब चर्चा समापन के दौर में है। मेरा एक प्रश्न सबसे था, वही आपसे पूछता हूं। नियमित भर्तियों में झंझट होते रहे, लफड़े लगते रहे, बेरोजगार महासंघ बनते रहे, धरने होते रहे, प्रदर्शन होते रहे, पुलिस चलती रहे, लाठी बजती रहे, ये सब कार्यक्रम चलते रहे, तो इससे सरकार को एक रास्ता मिलता है, सरकारों को, कि चुपके से धीरे से व्यवस्था चलाने के नाम पर संविदा वाला रास्ता, छोटा गेट खोल दो, ठीक,
जी।
बाकी मुकदमा चलता रहेगा हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अपने, ठीक है, युवा बेरोजगार मंच बनते रहेंगे, धरना प्रदर्शन होता रहेगा, वो अलग कार्यक्रम चलता रहेगा। लेकिन जैसे मैं देख रहा हूं राज्यों में लाखों की संख्या में कर्मचारी संविदा पर है, लाखों लाख। मूल स्थायी कर्मचारी तो उंगली पे गिनने लायक बचा है सरकारों के पास राज्य में। इसमें ये आगे के लिए आप तो इसका पूरा आंदोलन ही चला रहे हैं, इसमें दो चीज और ध्यान रखिए। एक तो इसकी आप सरकारी में स्थायी चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भी भर्ती सीधे करा पाना अपने मन मुताबिक थोड़ा टेढ़ा काम है अब, ठीक, आप कितने भी बड़े पद पर बैठे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक।
जी, जी, जी।
डीजीपी अभी चाह ले कि सिपाही के अभी राकेश पांडे को सिपाही भर्ती करा दें तो उनकी चाहने से नहीं होगा, दस तरह से गुजरना होगा प्रक्रिया से, ठीक। लेकिन कोई संविदा का रास्ता निकल आए तो उसकी लिस्ट तो बनती है क्या?
जी।
उसमें साढ़ू के लड़के का, सलहज के लड़के का, मौसा का, फूफा के नाती का, सबके नाम डाल दो, क्या जा रहा?
हाँ, हाँ, बिल
अरे दस हजार तो मिलेगा।
जी, जी, जी।
और नहीं, और उसमें एक एक ना ना एंगल के अंदर एंगल, कई बार ऐसा भी हो जाता है दस के अंदर भी कट आ जाता है।
ये वाला एंगल है और दूसरा कि उसमें जो कंपनियों
गोविंद जी जो बिल्कुल आ, सोच रहा है कि भाई मेरे हाथ में कुछ नहीं, वो कहता चलो हम दस पे दस्तखत कर देंगे, आठ ही ले लेंगे, क्या दो दक्षिणा में दे देंगे।
तो ठीक बात है, ठीक।
आपको पता है नहीं तो इस बात का पता करिए, डिग्री कॉलेज में, प्राइमरी में नहीं, डिग्री कॉलेज में यूपी में, बिहार में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में दस दस हजार में टीचर पढ़ा रहे हैं। जाके पता करिए, दस हजार में डिग्री कॉलेज में। तो कोई क्यों भर्ती करेगा पूरी?
जी, जी, मुझे पता है।
आ, भाई राकेश पांडे जी, ये जो आपका मंच है इसका तो काम ही खत्म हो जाएगा। बेरोजगारी का मसला ही नहीं, जब परमानेंट रखने का व्यवस्था ही खत्म हो रही है देश से। बोले अध्यापक रखने हैं, बिहार में साढ़े चार लाख रख दिए, क्या? लेकिन स्थायी वाले पचासी हजार है, सरकारी जिनको बोलते हैं, क्या?
जी।
उत्तर प्रदेश में एक लाख बहत्तर हजार एक झटके में रख दिए थे, प्रधान जी के कहने से या किसी राजनेता कहने से, चाहे जिसका नाम लिख दिया। नहीं, बाद में जो होगा वो, वो, वो उनके परिवार भुगतेंगे संघर्ष। जो बात गोविंद जी कह रहे हैं उसमें भी राजनीति होती है, एक के खिलाफ संघर्ष होगा तो दूसरा राजनीतिक दल उसका लाभ भी लेगा। उत्तर प्रदेश के नौजवानों की ए, उस पर भी एक बात कहूंगा, आप सबको पता है चार साल से भर्ती नहीं आई, तीन साल से भर्ती नहीं आई, फिर भी जब टेट का फार्म आता है तो आप सबसे पहले लाइन में आगे खड़े होते हो जाके, बीटीसी में सबसे आगे खड़े होते हो कि ये बीटीसी का मतलब संजीवनी बूटी मिल गई। अब बीटीसी करते हुए एकदम जैसे बीटीसी करके बरेली से बाहर निकलेंगे, बस अड्डे पे आएंगे, वैसे ही शिक्षा निदेशक बस अड्डे पे मिलेंगे और कहेंगे भैया ये लो नियुक्ति। क्यों करते बीटीसी? अपने माता पिता का पैसा क्यों खराब कर रहे हैं? क्यों कर रहे हैं टीईटी? पच्चीस पच्चीस लाख हर साल बाहर होते रहेंगे टीईटी पास, बीस बीस लाख कहां जाएंगे? ये बात गोविंद मिश्रा को के संगठन को भी सोचनी चाहिए और राकेश पांडे के संगठन को भी सोचना चाहिए। अंधेरे में मत रखिए गरीब के बच्चे को। ये कोचिंग वालों का धंधा है। भर्ती आ रही है, भर्ती आ रही है, आ जाओ, पांच लाख की भर्ती, दस लाख की भर्ती, आती जाती कहीं कुछ नहीं। मनोज बाबू गलत तो नहीं कह रहा?
<laughs> नहीं, ठीक कह रहे हैं।
ये कोचिंग वालों का धंधा है। कोचिंग वाले कहते हैं कि ऐसा प्रचार कर दो थोड़ा, गोविंद जी गलत बोल रहा हूं क्या?
नहीं, सही बात है, सही बात है।
इसलिए इस सबसे गरीब के लड़के को बचाइए, वो उस गरीब बाप की कमर टूट जाती है इस प्रपंच में।
और कई बार तो झूठे
राघव ठाकुर, आपके लिए मेरी सलाह है, आपके संगठन इस मसले से जुड़े लोगों की सबको, अभी मुझे जो बात समझ में आती वो समझ में आती है कि आप पूरी शिद्दत से, पूरी क्षमता के साथ आप सब जो भी लोग अभ्यर्थी थे इस यूपीएसआई में, उन सबको हाई कोर्ट में अदालत को संतुष्ट करने की कोशिश करनी चाहिए। एसआईटी जांच, सीबीआई जांच, जो भी जांच है वहीं से निकलेगी। ठीक, हो सकता है मेरी बात उतनी उत्तेजक ना लगे आपको, ताकत देने वाली, जितनी राकेश पांडे की लगे या गोविंद मिश्रा की लगे। ठीक, ये लोग संगठन चला रहे हैं क्या, लेकिन मैं आपको आपके हित की सलाह दूंगा। मैं तो संगठन चला नहीं रहा मित्र। आप एक हजार ट्वीट रोज करते रहिए, सुबह उठ के ब्रह्म मुहूर्त में ही, क्या हर महीने धरना आयोजित करिए, फिर भी अगर आप जांच चाहते हैं तो हाई कोर्ट से आएगी या सुप्रीम कोर्ट से आएगी मित्र, ठीक है ना, ये जान लीजिए। शासन ने एक व्यू ले लिया, एक पक्ष ले लिया कि हमने भर्ती ठीक से करा दी। अब आप इससे क्या फर्क डाल लेंगे कि 20 लोग गिरफ्तार हुए या 200, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे हिसाब से। गोविंद जी गलत तो नहीं कह रहा?
ठीक बात है, ठीक बात है।
आप 200 की ट्वीट ठोक दो, 2000 गिरफ्तारी की ठोक दो, ये सरकार कहेगी देखो हमने जितने गड़बड़ थे सब बंद तो कर दिए, अब भर्ती में क्या दिक्कत है, ठीक है गो अहेड। आपको नहीं लगता कि जो भी लोग राजनीति राजनीतिक लोग हैं या व्यवस्था के लोग हैं, उनके लिए संविदा से बेहतर और कोई रास्ते नहीं, झंझट नहीं, झमेला नहीं, नहीं
जी सर बिल्कुल सही है कि इससे
ज्यादा जिम्मेदारी नहीं कर्मचारी की। अच्छा जब मन भर जाए तो हटा दो, उसकी जगह रामलाल को भगा दो, श्यामलाल को ले आओ, दस हजार उसको मिलने लगे। आज के जमाने में दस हजार कम है क्या? नेताजी के कुर्ते में हमेशा दस बीस पचास नौकरी तो रहती है इसी।
बिल्कुल सर सही है।
बोले चले जाओ, सिंचाई विभाग में बोल दिया, संविदा में ज्वाइन कर लो कल। नहीं,
बिल्कुल सर।
बाकी तो प्रधानमंत्री भी ऐसी नौकरी नहीं दे सकते किसी को। सरकारी नौकरी की तो एक प्रक्रिया है। सरकारें ये बात अच्छी तरह जानती हैं कि गरीब का बेटा बहुत लंबी लड़ाई नहीं लड़ सकता ना। लड़ाई लड़ने के लिए भी तो पैसा चाहिए। उत्तर प्रदेश में ये बच्चे आते रहे मेरे पास सालों से, इतने मोटे मोटे फाइलों के गट्ठर लेके आते थे मेरे पास। क्या उसमें जाने कहां कहां के जजमेंट और उनके सब पूरा रिकॉर्ड बड़ा सब है। मैं कहता था भाई इसके लिए भी क्या खेत गिरवी रख दिया यार आपने, कितने साल से लड़ रहे? बोले छह साल से लड़ रहे हैं साहब हम लोग। क्या हरीश साल्वे जी को वकील किए। आप सोच सकते हो, सोच सकते हो क्या पूरे गांव की साल भर की फसल इतने रुपया की नहीं होती है जितना ऐसे वकीलों की एक पेशी की फीस है। पता है इस बात का?
सर, सर हमने ये एजेंडा अपनाया रीट 2021 भर्ती में।
कहां लड़ोगे? एक ठीक है, ठीक है हनुमान चौधरी, एक और प्रैक्टिकल बात कहता हूं। बिल्डर क्या करते हैं, किसी जमीन का भाव बढ़ाना होता है गोविंद मिश्रा, तो वो ये प्रचार करा देते हैं, पर्चे छपवा देते हैं, अखबार में खबर छपवा देते हैं कि यहाँ फलानी योजना आने वाली है, ढिकाना हाईवे यहाँ से निकलेगा और मेट्रो बिल्कुल घर में बन जाएगी और शॉपिंग मॉल खुलने वाले हैं। क्या खुले ना खुले उनके ठेंगे जमीन बेच के बाहर। ठीक वैसे ही मैं रोज विज्ञापन देखता हूं, फलाने फलाने सर फोटो लगी किसी लड़के की, है टाई आई बांधे, कोट वोट पहने, है फलाने सर की क्लास शुरू हो गई, शुरू हो गई इलाहाबाद में अलोपी बाग के पीछे, है गुड्डू समोसे वाले के पास, क्या आने वाली हैं पांच लाख भर्तियां, अब नहीं रहेगा कोई बेरोजगार, ऐसे नारे लिखे होते हैं उसमें। क्या हमको पता ये फेक है। अब इसमें हिस्सा किन किन को मिलता है मैं वो उसका खुलासा नहीं करूंगा, नहीं तो सब दुश्मन हो जाओगे। क्या इससे पैसा पैदा होता है? अरबों रुपए का कारोबार है, अरबों खरबों रुपए का, छोटा कारोबार नहीं है, इस गलतफहमी में मत रहिएगा। तब मैं सामान्य विद्यार्थी से कहूंगा ऐसे उनसे बचिए। बिल्डर और कोचिंग वाला एक ही तरीके का अभियान इस्तेमाल करते हैं अपनी धंधा चोखा करने के लिए। गोविंद जी गलत कहीं लगे आपको, लगे प्रैक्टिकल बात नहीं की तो बता दीजिएगा, ठीक है ना?
हम्म, हम्म। तो मैं अपनी बात रखना चाहूँगा इस पे।
कैसे कैसे छप्पड़गंजुओं की फोटो छपती है अखबार में, फलनवा सर फलनवे सर, जाने कैम्ब्रिज से पढ़ के आए हों, हैं? पता लगा वो कुछ खुद नहीं जानते, लेकिन वो सेटिंग है उनकी पेपर छापने वाले से, है? और पेपर छापने वाला कौन? जो मुंडन के कार्ड छापता है, है सत्यनारायण कथा के, उससे कोचिंग वाले सर की सेटिंग है, बात खत्म हो गई, गंगा गंगा नहाओ। यही ना कर रहे हो सब लोग, ये ठीक नहीं।
और इसमें और लोग भी शामिल हैं। वो आज अभी नहीं जाऊँगा वहाँ। क्या? बिल्डर जब कैसे खबरें छपवाता है तो वहाँ के किसी एक आध आरडब्ल्यूए वाले को भी पकड़ लेता, कहता तुम भी बयान दे दो, हैं? गजक भिजवा रहे हैं शाम को तुम्हारे यहाँ, हैं? तुम भी बोल दोगे हाँ हमको भी पता लगा यहाँ मेट्रो आने वाली है। क्या? ताकि और प्रामाणिक हो जाए थोड़ा, लोगों को लगे हाँ है ना? ये रास्ता बेरोजगारों को और मुश्किल में डाल रहा है। संविदा पर लगभग लगभग राज्य सरकारें देश भर की संविदा पर शिफ्ट हो गई हैं, कुछ सेवाओं को छोड़ दीजिए, जैसे पुलिस है, क्या बाकी सब संविदा पर शिफ्ट हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में जाइए, बिजली विभाग में देखिए जाके, जिले में 10 15 20 25 लोग पूरे जिले भर में मेरे ख्याल से परमानेंट सरकारी होंगे, बाकी सब तो संविदा में है। जो जी रहा वो भी संविदा में, जो मर गया तार पकड़ते पकड़ के वो भी संविदा में निकलता है। क्या सच नहीं है? सच है। ये शिक्षा मित्रों की स्थिति ऐसी क्यों हुई? दस हजार रुपए, क्योंकि सरकारों को ये चीज सूट करती है, राजनीतिक एजेंडा सधता है इससे। सरकारों ने क्रेडिट लिया होगा ना कि एक लाख बहत्तर हजार भर्ती कर दी हमने, अनुदेशक में बत्तीस हजार लोग भर्ती कर दिए, वो सात हजार रुपया पा रहे, क्या करेंगे? मनोज बाबू के इस राज्य में साढ़े चार लाख अध्यापक भर्ती कर दिया, अच्छा जी, वो सब वही वाला है, संविदा वाला, क्या करेगा? एक बार देश में यह तय होना चाहिए कि क्या देश को हम संविदा से चलाना चाहते हैं? क्या ऐसी स्थिति पैदा हो जाएगी कि एसपी और कलेक्टर के अलावा फिर जिले में डीआईएस, एसपी, कलेक्टर पांच सात दस पदों को छोड़ दीजिए तो सब संविदा ही संविदा मिलेगा? नहीं, संविदा पर क्यों रखना चाहते हैं व्यक्ति को? उसके कई समस्याएँ हैं, शोषण के अलावा भी गुणवत्ता पर भी असर पड़ता है, लेकिन राजनीतिक लोगों को सूट करता है। यहीं से नौजवान एक अंधी गली में चला जाता है।
ठीक बात, किसी ने मेट्रो को उदाहरण दिया, अच्छा उदाहरण दिया। वो काम बैंक भी कर चुके हैं प्राइवेट वाले, वो भी संविदा पर रख लिए। टेलीफोन करने वाले दिन भर के आपको लोन चाहिए क्या है? अब वो गरीब समझ रहे कि मैं एचडीएफसी में हो गए। एचडीएफसी से मतलब उनका नहीं है, किसी एजेंसी को ठेका मिला, उसने सौ लोग सप्लाई कर दिए। ये स्थिति है। बुनियादी बात इसके लिए संघर्ष होना चाहिए और 2023 में इस पर कोई रास्ता निकलना चाहिए कि अगर पद है खाली, योग्य अभ्यर्थी सामने है, तो अभी एक इसी इसी तरह के एक विषय पे हम लोग चर्चा कर रहे थे, गोविंद जी थे तब उस वक्त मेरे साथ, तो मैंने कहा था एक ऐसी नियमावली बना लीजिए, विधानसभा में नियम ले आइए हर राज्य सरकार कि 180 दिन के भीतर भर्ती पूर्ण करनी होगी। अगर पूर्ण नहीं होती तो विभागाध्यक्ष जो उस विभाग का मुखिया है वो जिम्मेदार जिम्मेदार होगा। क्रिमिनल निग्लिजेंस का केस दर्ज करिए, आपराधिक उपेक्षा का उसके खिलाफ, और जेल भेजिए। 180 दिन का वो मान लीजिए टाइम फ्रेम, इससे आगे नहीं। पर्चा आउट हो जाए तो उस विभाग के मंत्री से लेके और प्रमुख सचिव तक जिम्मेदार होने चाहिए। पर्चा आउट हो गया, आपने कल्लू पान वाले को उठा के जेल भेज दिया, उससे कोई फर्क फर्क पड़ रहा है? मंत्री भी मौज ले रहा है, संतरी भी मौज ले रहा है। बोले बस वाले को जेल भेज दिया, बोले क्यों? बोले उसकी बस में तो लोग पर्चा सॉल्व कर रहे थे। मजाक है कि नहीं? जिसकी बस में पर्चा सॉल्व हो रहा था उसको जेल भेज दिया। अरे उसकी में नहीं होता, दूसरे में हो रहा होता, ऑटो में हो रहा होता। आपकी दृष्टि कैसी है? बुद्धि का प्रयोग नहीं होता। और फिर आप बता देते हो, राजस्थान में मैंने सुना जिस दिन पर्चा आउट हुआ सरकार को कि चवालीस लोग बंद कर दिए। मैंने पूछा कौन है चवालीस लोग? बोले ये वो है जिनने पर्चा खरीदा था। मैंने कहा ये पर्चा बेचने वाले, बोले उनको बाद में पकड़ेंगे, ढूंढ रहे हैं। बताइए, मजाक इससे बड़ा कोई हो सकता है? जो पर्चा बेचे वो नहीं पकड़े गए, जो पर्चा खरीदे वो पकड़े गए। उनको भी पकड़ो, लेकिन ज्यादा खत, खतरनाक वो लोग हैं जिन्होंने पर्चा आउट कराया और फिर दस दस लाख में बेचा। इस देश का दुर्भाग्य ये है कि जो समय सबसे ज्यादा उर्वर होता है जीवन में, वो समय सड़क पर बीत रहा है नौजवान का।
जो देश के काम आना चाहिए था, व्यवस्था और समाज के काम आना चाहिए था। मुझे पता नहीं नेताओं ने देखा कितना देखा नहीं देखा, लोक जीवन अधिकारियों ने देखा कि नहीं, लेकिन मैंने देखा है। गाँव में बच्चे को पढ़ाना किसी बड़ी तपस्या से कम नहीं है माता पिता के लिए। बाप अपनी धोती नहीं बदलता, फटी पहने रहता है। मां मोतियाबिंद का ऑपरेशन नहीं कराती है, लड़के या लड़की को पढ़ाती रहती है, कोटा में रख के या इलाहाबाद में रख के या भोपाल में रख के या रांची में रख के, पेट काट के पढ़ाते हैं, पेट काट के पढ़ाते हैं। फिर ये लाठी चार्ज, मुकदमा, ये मुझे बड़ा कष्ट होता है जब मेरे पास नौजवान आते हैं इतने इतने जजमेंट और लिखा पढ़ी के फाइलें लेके। मैं कहता हूं भाई इनको तो मैं नहीं पढ़ सकता, मैं इतना पढ़ा लिखा भी नहीं, इसको एक कागज पर बना दो समरी तो मैं देख लूं। ये इस काम के लिए है क्या नौजवान कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के गलियारों में खड़े रहें? लेकिन जब राजनीति हठधर्मिता पर उतर आए तो उसका फिर सार्वजनिक तौर पर प्रतिरोध भी जरूरी हो जाता है और फिर अदालत की शरण में जाना भी मजबूरी हो जाता है। न्याय के लिए फिर एक ही दरवाजा बचता है कि अदालत की शरण में जाया जाए। हम उम्मीद करते हैं कि 2022 में जो कष्ट नौजवानों ने झेले हैं रोजी रोटी रो, रोजगार और नौकरी के संदर्भ में, 2023 में उनमें कमी आए। देश के लिए ये अच्छी बात नहीं, शर्मनाक बात है कि बेरोजगार मंच बनाना पड़े बच्चों को। सोचिए, नहीं मैं ये समझ नहीं पाता, जो इम्तिहान हो गया उसका रिजल्ट नहीं दे रहे हो। रिजल्ट फिक्स डिपॉजिट है क्या कि बैंक में बढ़ रहा है इसलिए अभी नहीं जारी करेंगे? क्यों नहीं देते हो? वहां से मंशा पर सवाल पैदा होता है। और एक बात जो राकेश ने बार बार उठाई, उस पर एक टिप्पणी करके मैं बात समाप्त करूंगा। बड़ा कठिन है डगरपन घट की। हमको पता है, राकेश को पता है, गोविंद मिश्रा को पता है कि भाई दो लाख मान लो भर्ती खाली है प्राइमरी में, हुँ? इन्होंने भी सब जोड़ा घटाना किया, लेकिन व्यवस्था तो सरकार से चलती है। मंत्री ने विधानसभा में कह दिया कि भाई अनुपात समानुपात सब बराबर है लिखत पढ़त में, तो कह दिया ना, तो कह दिया ना, फाइल में लग गया कागज। यही हुआ ना राकेश पांडे जी, यही हुआ ना।
आप चिल्लाते रहिए मंच बना के। यहां से संकट पैदा होता है कि यह बच्चा जाए तो जाए कहां। विधानसभा में प्रश्न आया था, सरकार ने उसमें शिक्षा मित्र अनुदेशक सबको जोड़ के बता दिया, बोले सब ठीक है, बिल्कुल बहुत ज्यादा है और सरप्लस है कई जगह तो अध्यापक लो। अब तब शिक्षा मित्रों की ये बात समझ नहीं है कि अगर हम इनको अध्यापक मान रहे हैं तो इनको फिर अध्यापक का, का पैसा तो दें। ये बड़ी विडंबनाएं हैं। और यूपीएसआई के संदर्भ में मैं एक बात कहूंगा कि शासन को इस पर विचार करना चाहिए कि अगर इस परीक्षा से बड़ी संख्या में अभ्यर्थी संतुष्ट नहीं है उस तो उसकी शुचिता पर विचार होना चाहिए। अगर बीसियों पचासियों लोग पकड़े गए जो सॉल्वर थे, पचासियों अगर मुकदमे दर्ज हुए हैं इस प्रकरण में, तो इसका मतलब है कि शुचिता कहीं ना कहीं प्रभावित हुई है। और उस परीक्षा का मान, परीक्षा का मान तभी जब उसमें शामिल होने वाले लोग उसको विश्वसनीय माने। अगर उसमें शामिल होने वाले लोगों को कोई भरोसा नहीं उस प्रक्रिया में, तो मुझे लगता है कि फिर वो प्रक्रिया बेकार है। जांच कराने में कोई हर्ज नहीं, होल्ड पर डाल दीजिए, एक बार जांच करा दीजिए, जो जांच में क्लियर हो वो नौकरी पाए, लेकिन एक बार जांच हो जानी चाहिए। अगर हजारों लाखों बच्चे ऐसा चाह रहे हैं और प्रमाण दे रहे हैं उसके, तो मैं सरकार से भी आग्रह करूंगा कि जांच कराने में कोई प्रतिष्ठा का प्रश्न नहीं बनाया जाना चाहिए। अगर जांच जरूरी है तो जांच हो जाए। और आप सबको नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब हम नए वर्ष पर मिलेंगे। ईश्वर आपके सपनों को साकार करे, आपके और आपसे ज्यादा आपको लेके आपके माता-पिता के जो सपने हैं उनको ईश्वर साकार करे। इसी कामना के साथ धन्यवाद।